Welcome to the channel. ये class 12th के सेकंड chapter lost spring का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने साहिब की स्टोरी कवर की थी और इस पार्ट में हम मुकेश की कवर करेंगे। इस पार्ट में मुकेश एक लड़का है जो कार मैकेनिक बनना चाहता है। जब उसे राइटर मिलती है तो उसकी बातों से राइटर को समझ में आता है कि वो मैकेनिक बनना चाहता है। फिर वो कहता है कि मैं कार भी चलाना सीखूंगा। राइटर उससे पूछती है, तुम्हें कार के बारे में नॉलेज है? उसका सपना उसकी रियल कंडीशन से बहुत अलग था। राइटर को पता था कि जिस सोसाइटी में वो है उसके सपने लिए वहाँ पर पूरे नहीं हो पाएंगे, उसके कोई चांस ही नहीं है पूरे होने के। वो फिरोजाबाद में रहता है जहाँ कांच की चूड़ियाँ फेमस हैं और ये कांच की चूड़ियाँ बनाने के लिए फेमस है। राइटर को पता है उसके ड्रीम्स रियल नहीं हो पाएंगे और उस सिटी से ज़्यादा से ज़्यादा जो फैमिली हैं वो चूड़ियों के बिजनेस में ही इन्वॉल्व है। वो मुकेश से पूछती है कि वह क्या करेगा फ्यूचर में। राइटर से मुकेश, राइटर मुकेश से बताती है कि इंडिया की फेमस सिटी है ये फिरोज़ाबाद और यहाँ लगभग हर लेडी के लिए बैंगल्स बनती हैं। यहाँ लोग वेल्डिंग, ग्लास, बस इसी काम में इन्वॉल्व रहते हैं। मुकेश की फैमिली भी यही काम करती थी और उसकी फैमिली को इस लॉ के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था कि इस तरीके के काम करवाना बच्चों से इलीगल है। अगर ये उनको पता चल जाए और अगर ये लॉ यहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाए तो कम से कम बीस हज़ार बच्चे इन चीज़ों से बच जाएंगे। मुकेश राइटर को अपने एरिया में ले जाता है जहाँ पर कूड़े कचरे और गंदगी के अलावा और कुछ नहीं है और बैड स्मेल भी आ रही थी। किसी घर में खिड़की नहीं है, किसी घर में दरवाजे नहीं है, किसी का कुछ टूटा हुआ है, किसी की छत भी नहीं है और कुछ नहीं था वहाँ पर। मुकेश का घर भी एक मिट्टी का ही घर था। जब वो अपने घर के बाहर पहुंचा तो उसने पैर से धक्का मार करके अपने घर का गेट खोला और जब राइटर अंदर पहुंची तो एक तरफ चूल्हा था मिट्टी का और वहाँ कुछ बर्तन पड़े हुए थे और एक लेडी थी जो खाना बना रही थी। वो लेडी मुकेश के बड़े भाई की वाइफ थी। उसकी आंखों में इसमें स्मोक भरा हुआ था जिसकी वजह से उसकी आंखों से आंसू आ रहे थे। वो बहुत रिस्पॉन्सिबल लेडी थी क्योंकि वो तीन तीन लोगों का ख्याल रख रही थी। एक तो मुकेश था, दूसरा उसका भाई और दूसरे उसके फादर। घर पर जब उसके फादर आए तो उसकी भाभी ने घूंघट ले लिया, जिसे हम लोग वेल बोलते हैं, और ये उनके यहाँ का ट्रेडिशन था। उसके फादर पहले एक टेलर थे और फिर बाद में वो बैंगल बनाने लगे थे। मुकेश की ग्रैंड मदर कहती है कि यह तो उनकी फैमिली बिजनेस है। वहाँ कई कलर की चूड़ियाँ थीं, हर जगह बस चूड़ियाँ ही चूड़ियाँ नज़र आ रही थी। और इस प्रोसेस के बाद वहाँ के लोग जो थे वो अपने यंग एज में ही अपनी आई साइट खो देते थे। फिर घर के बाहर उसने देखा कि वहाँ एक यंग गर्ल थी सविता, वो अपनी दादी के साथ चूड़ियाँ बना रही थी। राइटर सोचती है कि क्या उसे पता है कि इन चूड़ियों का मतलब क्या होता है, कि एक जो मैरिड वाइफ लड़की होती है उसके लिए ये चूड़ियाँ वेल विश्ड होती हैं, मतलब शुभ होती हैं। वो सोचती है कि शायद जब इसकी शादी हो जाएगी तब उसे पता चलेगा कि इन चूड़ियों का, इन मेहंदी का क्या मतलब होता है।
और जो उसकी दादी थी वो गुस्से से कह रही थी, उसने सुबह से अभी तक तो कुछ नहीं खाया है। मतलब उसके कहने का ये था कि उसको भर पेट करके खाना भी नहीं मिलता है क्योंकि उनकी अर्निंग इतनी अच्छी नहीं है। फिर उसके हस्बैंड को देख करके राइटर बहुत सरप्राइज़ होती है, क्योंकि उस बूढ़ी औरत के हस्बैंड ने इतना तो कर लिया था कि उसने अपने फैमिली के लिए घर बनवा दिया था। बाकी उसके आसपास के लोकेलिटी में ऐसा कोई घर नहीं दिख रहा था जो घर देखने जैसा लायक हो। टाइम गुजरने के बाद भी उन लोगों की कंडीशन में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ था, क्योंकि वहाँ जो यंग जनरेशन थी उसको भी यही काम करना पड़ रहा था, उनका मन हो या ना मन हो। फिर जब राइटर ने देखा कि कुछ बच्चों का मन नहीं है तो उन्होंने एक ग्रुप से थोड़ी बात की और उनसे कहा कि तुम लोग इस चीज़ को, इस चीज़ को इग्नोर करो और इनके अगेंस्ट जाओ। लेकिन उन लोगों ने कहा कि हम ऐसा नहीं कर सकते, हमारा कोई साथ नहीं देगा और इस चीज़ को इलीगल माना जाएगी और हो सकता है कि पुलिस भी हमें अरेस्ट करके ले जाए। लेकिन राइटर इस तरह से बहुत खुश थी क्योंकि मुकेश ने कहा कि नहीं, मैं कार मैकेनिक बनूँगा। राइटर खुश होकर मुकेश से कहती है, यहाँ पास में ही एक गैराज है, तुम वहाँ जाकर बात करना। फिर वो उससे कहती है, क्या तुम प्लेन में इंटरेस्टेड हो? तो मुकेश मुस्कुरा कर कहता है, नहीं, मेरे सपने बस यहीं तक सीमित है। Thank you so much for watching.